अपने से ताकतवर दुश्मन को चड़ना अपनी तबाही को नियोता देना है लेकिन एरान लगातार अमारिका को उक्सा रहा है एरान ने अब अमारिका पर बहुत बड़ा हमला कर दिया है इस हमले के बाद अमारिका एक बड़े मिशन की तैयारी में लगा हुआ है और उसका अगला टार्गेट एरान का कोई शेहर हो सकता है पोटिन ने जिस दिन रूस के राष्ट्रपती बद की शपत ली थी ठीक उसे दिन पोटिन ने एक और शपत भी ली थी ये शपत थी अमेरिका का विनाश वो अमेरिका जिसने सोवियत संग जैसे बड़े और विशाल देश के टुकड़े टुकड़े कर दिये उसी विशाल देश में पैदा हुए पुतिन ने अपनी आँखों के सामने अपने देश को बढ़ते और बिखरते तबाह और बर्बाद होते हुए देखा ये दर्द और तकलीफ पुतिन जैसे राश्रवादी लीडर की आँखों में आज भी नजर आती है और इसी लिए पुतिन ने एक सपना देखा एक कसम खाए कि अमेरिका का भी वही हाल करेंगे जो सोवियत संग का हुआ था यानि जैसे को तैसा जबाब देंगे और पुतिन ने अपने इस सपने को साकार करने के लिए अपना एक जिगरी दोस्त चुना है जिसका नाम है इरान इरान भी पहले से अमेरिका का सताया हुआ है और चानक के नीथी के मताबिक दुश्मन का दुश्मन दोस्त होता है और इसी कूटमीती पर चलते हुए रूस इरान की हर वो मदद कर रहा है जिससे अमेरिका का विनाश हो सके और यह विनाश भी शुरू हो चुका है इरान ने अमेरिका पर 24 घंटे के अंदर दो बड़े हमले किया है इस हमले में अमेरिका के एक कॉंट्रेक्टर की मौत हो गई है और अमेरिका के पांच सैनिक घायल हो गए आखिर कैसे पुतिन ने इरान को शाबासी देकर अमेरिका पर हमला करवाया आखिर इरान ने कौन से ड्रोन से हमला किया कि अमेरिका का माना हुआ एयर डिफेंस भी फेल हो गया आखिर एरान ने कैसे स्टेल्ट ड्रोन बना लिये हैं जो अमेरिका के रेडार को भी चक्मा देने में काम्याब हो गए हैं आखिर क्यों वार रूम के अंदर अमेरिका के राश्टबदी जो बाइडन काफी परिशान और बेचैन देख रहे हैं इन सब सवालों का जवाब हम आपको देने वाले हैं लेकिन सबसे पहले हम बात करेंगे अमेरिका पर किये गए इरान के ताबर तोड हम लेखे पोतिन की जिंदगी का एक ही मकसद है अमेरिका को निस्तो नाबूत करना और इरान की सरकार का भी एक ही मकसद है अमेरिका को मिडल इस्ट के मुस्लिम देशों से बाहर निकालना अमेरिका ने अपने कई बेस सीरिया के अंदर बना रखे हैं और इन ही में से एक बेस है कोनों को 23 मार्च को इरान के एक ड्रोन ने सीरिया के अंदर नौर्थीस्ट हिस्से में कोनोको में एक एर स्ट्राइक की इसी हमले में अमेरिका का एक कॉंट्रेक्टर मारा किया 45 मिनट के अंदर इरान ने दो हमले कर दिये पहला हमला रात 10 बज कर 49 मिनट पर किया और दूसरा हमला रात 11 बच कर 23 मिनट पर किया और इसके बाद अगले दिन 24 मार्च को इरान ने ड्रोन्स हमलों और एर स्ट्राइक्स की जड़ी लगा दी और अमेरिका का बेस पूरी तरह से काप गया अमेरिका के कई सैनिक बुरी तरह घायल हो गए लेकिन हर किसी के मन में सबसे बड़ा सवाल ये उठाथ रहा है कि आखिर इरान ये सफल हमला कैसे कर सका दुनिया के जिस भी कोने में अमेरिका का बेस होता है और अमेरिका के सैनिक होते हैं कोई एर स्ट्राइक सफल नहीं हो सकती है क्योंकि वहाँ पर अमेरिका अपने सैनिकों की जान कि हिफाज़त के लिए बैतरीन air defence system लगाता है लेकिन आखिर कैसी एरान ले अमेरिका के air defence को fail कर दिया डारसल अमेरिका ने सीरिया में अपने air base मेंsheboard air defence system लगाया हुआ है sheboard यानी avenger short range air defence system क्या है ये शोराड जरा पहले इसकी तस्वीरें और मारक शम्ता पर गौर कीजिए ये है अमेरिका का शोराड एयर डिफेंस सिस्टम ज्यादा तर जब अमेरिका के एयर डिफेंस सिस्टम की बात आती है तो लोगों को पैट्रियाट और नेसम्स के बारे में जरूर याद आता है लेकिन अमेरिका का ये एयर डिफेंस शोराड भी अमेरिका की वायू रक्षा प्रणाली में एहम भूमी का अदा करता है जरा देखिए शोराड से निकलने वाली मिसाइलें कैसे लॉंचर से बाहर निकलकर दुश्मन की बलेस्टिक मिसाइल प्रोन या फिर फाइटर जट्स पर हमला करके उनको नस्तो नाबूत करने की ख्षमता रखती है शोराड एयर डिफेंस अपने लॉंचरों से जो मिसाइलें लॉंच करता है वो क्रूज मिसाइल को नश्ट करने में भी माहिर होती है अमेरिका के सैनिकों के हिफासत के लिए सीरिया में इस रक्षा प्रणाली की तैनाती 2021 के फरवरी महीने में की गई थी इसमें एक समय में चार राउंड फायर होते है अमेरिका ने रूस के खतरनाग ड्रोन अटैक का मुकाबला करने के लिए योक्रेन को भी एयर डिफेंस सिस्टम सौपा है इसके अलावा स्वीडन और नॉर्वे भी इससे एयर डिफेंस सिस्टम का इस्तिमाल करते है नोयोर्क टाइम्स ने अपनी एक रिपोर्ट में कहा है कि हमले के समय नाटो गटबंधन के एयर बेस की प्रात्वीक वायूरक्षा प्रणाली पूरी तरह से चालू नहीं थी अमेरिका के अकपारों की ये प्रतिक्रिया हास्यासपद और पूरी तरह से हैरान करने वाली है अगर एयर डिफेंस सिस्टम सही समय पर चालू ही नहीं हो पाए तो ऐसे एयर डिफेंस सिस्टम से क्या फाइदा है ये अमेरिका की बहुत भारी चूक है आईए जरा एक नजर तोड़ाते हैं कि आखिर इरान के वो कौन से ड्रोन हैं जिन्होंने योक्रेन के अंदर भी भारी तबाही मचाई और अमेरिका की नाक में भी दम करके रखा है इसमें तीन ड्रोन शामिल रहे जिसमें मोहाजर 6, शाहिद 119, शाहिद 191 ड्रोन शामिल है ये ड्रोन सर्विलांज के साथ दुश्मन पर बं गिराने का काम कर सकते हैं इरान का ड्रोन शाहिद 191 अपने डेजाइन की वज़ज़ से काफी खतरनाक माना जाता है शाहिद 191 ड्रोन की लंबाई 2.7 मीटर विंग स्पैन 7.31 मीटर होती है शाहिद 191 ड्रोन 350 किलोमेटर प्रती घंटे के रफतार से उडान भर सकता है इसकी ओपरेशनल रेंज 1500 किलोमेटर है टार्गेट को तबाह करने के लिए 100 किलो के दो बम ले जा सकता है ये कुल 500 किलो वजन के साथ उडान भर सकता है शाहिद 191 ड्रोन 25,000 फीट की उचाई तक उड़ सकता है शाहिद 191 ड्रोन 4.5 घंटे तक उड़ सकता है दोनिया इरान की ड्रोन टेक्नलोजी देखकर हैरान है तो रूस के राश्टोपती व्लादे मेर पोतन तो इरान की ड्रोन पावर के मुरीद बन चुके है दरसल ये तो इरान के बदले की शुरुबात है इरान एक बदले की आग में जल रहा है ये तस्वीर देखिए जो जनवरी 2020 में पूरी दुनिया में चर्चा का विशय बन गई थी जब इरान के सुप्रीम लीडर अली खामेनी की आँखों में आसू थे और जब इरान के प्रधान मंत्री भी आसू बहा रहे थे ये तस्वीर उस घटना के बाद की है जब अमेरिका ने हेलफ फायर मिसाइल से जनरल कासम सुलिमानी की हत्या कर दी थी तब से आज तक इरान के सुप्रीम लीडर बदले की आग में चल रहे है रूस की सरपरस्ती में इरान, अमेरिका और एजरायल पर हमले की पूरी तयारी कर रहा है अब एक कुछ वक्त पहले ही इरान की सरकारी टेलिविजन ने एक खतरना क्रूज मिसाइल के परीक्षण की तस्वीरें भी जारी कर दी थी इतना ही नहीं, साल 2022 के नवंबर के महीने में भी एरान ने हाईपरसोनिक बलेस्टिक मिसाइल के परीक्षण का दावा किया था तरसल एरान ने तब भी ये दावा किया था कि ये हाईपरसोनिक मिसाइल ऐसी है जो किसी भी एर डिफेंस को भीड सकती है दिए दुछार्पामोजाय को सीर मेतार कि वन्हाच अहूरते। झाल लिए तन्हार दुछार्पामोजा को जोजए अप्छार मेतार था कार टाया है इन सामाने दाराई सुरेत बिस्यार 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 बालिए, और ऑफजी दिर जव जव दर न दर्ए दR时 दर जव दोम्साह काना बालियी, दिस सामाने सक्कानी हे दो्ड़े कि दर रपनी करून, जब मुकाबले मुकूनां बा मुशका, इन पूशक जदीद जुन्गुरी असलामी एरान अज़ हने उन्हा उभूर में कने वा फिक्र ने मी कनें ता जहास सादे बड़ इरान की हिम्मत इतनी बढ़ चुकी है कि वो अमेरिका के पूरो राश्रपाती डोनल्ल ट्रम और पूरो विदेश मंत्री माईक पूंपियों को भी जान से मार में किधमकी दे चुका है मिडल इस्ट में अमेरिका का सबसे बड़ा रणनलितिक दोस्त तो इस्रैल है और इस्रैल को भी इरान ने टार्गेट पर ले रखा है इस्रैल के लिए सबसे बड़ी चिंता का सबब ये क्रूज मिसाइल बनी हुई है क्योंकि ये 1650 किलोमीटर तक वार कर सकती है जबकि इरान के वेस्टन बॉर्डर के पास मौजूद शहर खुर्रमाबाद से इस्रैल की राजधानी जेरुशलम की दूरी सिर्फ और सिर्फ 1520 किलोमीटर ही है